हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2022 की Love Tarot Reading। एंड देखिए, इस रीडिंग में मेरे पास खास हार्ट कन्फेशंस के कार्ड्स हैं और इन कार्ड्स में हम देखेंगे कि सीक्रेटली आपके पार्टनर आपके लिए क्या महसूस करते हैं या फिर क्या मन ही मन वो आपको कहना चाहते हैं और नहीं कहते हैं। And before I start the reading, wish you all a very very happy Valentine's Day. I wish all the happiness, all the joy for your relationship. And दूसरी बात, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं फरवरी 2022 की Love Tarot Reading। तो चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि फरवरी 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये Valentine Special है, तो इस रीडिंग में तीन पाइल्स की जगह पे हमारे पास फोर पाइल्स हैं। एंड फर्स्ट पाइल में हम देखेंगे कि आपकी क्या एनर्जीज रहेंगी, सेकंड पाइल में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज होंगी, एंड थर्ड पाइल में हम देखेंगे कि फाइनली फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। और देखिए, फोर्थ पाइल में जैसे कि आप पढ़ पा रहे हैं, हार्ट कन्फेशंस लिखा हुआ है और इन कार्ड्स के थ्रू हम जानेंगे कि आपके पार्टनर की सीक्रेट क्या इंटेंशंस, क्या फीलिंग्स आपके लिए हैं, क्या उनके हार्ट के कन्फेशंस हैं, क्या वो आपको कहना चाहते हैं, नहीं कहते हैं। और इसको देखिए हम रीडिंग के बाद देखेंगे। तो सबसे पहले Pisces आप लोगों की एनर्जीज चेक कर लेते हैं। और देखिए, आप लोगों के लिए यहाँ पर ओरेकल से spirit message, free will and lust के कार्ड्स हैं। राइडर वैट से आप लोगों के लिए magician reverse, judgement reverse and eight of wands reverse के कार्ड्स हैं। तो देखिए, सबसे पहली बात, ये तीनों ही कार्ड्स बहुत ही पॉजिटिव हैं और तीनों ही रिवर्स हैं, जिसका मतलब ये होता है कि सब कुछ ठीक ठाक है या फिर बियॉन्ड द पॉइंट कुछ मसला, कुछ इशू नहीं है, लेकिन आप कहीं यू नो बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं या फिर आप ही की एनर्जीज़ की वजह से इश्यूज़ और मसले हैं। और देखिए Pisces, जब हमारी वजह से हो रहे होते हैं तो हम कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ, कॉन्शियस एफर्ट के साथ उनको ठीक भी कर सकते हैं। तो देखिए, फिर से सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं eight of wands reverse and judgement reverse.
और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि कोई चीज़ को एंड करके आप एक नई बिगनिंग अपनी पर्सनल लाइफ में या फिर इस रिलेशनशिप को लेकर करना चाह रहे हैं, लेकिन आप नहीं कर पा रहे हैं। अगेन देखिए कुछ चीज़ों को आप फाइनलाइज करना चाहते हैं, आप बहुत स्पीड से आगे बढ़ना चाहते हैं, एक ग्रोथ चाहते हैं, एक प्रोग्रेस चाहते हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाहते हैं, लेकिन आप नहीं ले पा रहे हैं। और देखिए जजमेंट रिवर्स के कार्ड को फिर से हम देखें तो पुरानी चीज़ों में आप अटके हुए हैं, पुरानी बातों में आप अटके हुए हैं, पुराने ख्यालात में आप अटके हुए हैं। और देखिए अगेन मैं कहूँगी कि कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग या तो आप करना चाह रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, या फिर हो रही है और उसको आप एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि पुरानी चीज़ों को आप लेट गो नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए मैजिशियन का कार्ड भी कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की बात करता है और ये कार्ड भी कहता है कि कहीं आप एक्शन इनिशिएटिव्स अगेन लेना चाह रहे हैं लेकिन नहीं ले पा रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। और देखिए मैजिशियन कहीं मैनिपुलेटिव एनर्जीज़ की भी बात करता है, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करने की भी बात करता है। तो कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि आप जो चाह रहे हैं उसको अचीव करने के लिए ऐसी एनर्जीज़ में भी मिड फेब्रुअरी में या फिर फेब्रुअरी मंथ में रहें। और देखिए दूसरी बात कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि आपको ऐसा लग सकता है मिड फरवरी या फरवरी मंथ में कि आपके पार्टनर ने किसी लेवल पे आपको यूज़ किया, कहीं you know वो इतने फेयर आपके साथ नहीं रहे, किसी लेवल पे अगेन मैं कहूँगी कि एक इनजस्टिस वाली एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए यहाँ पर lust and free will and spirit messages के कार्ड्स हैं। तो देखिए लस्ट एंड स्पिरिट मैसेज का कार्ड कहीं कॉन्ट्ररी सी एनर्जीज़ की बात करता है, लस्ट फिजिकल अट्रैक्शन की बात करता है, फिजिकल इंटीमेसी की बात करता है, फिजिकल कनेक्ट की बात करता है, और स्पिरिट मैसेज का कार्ड कहीं बहुत ही प्योर लव की बात करता है। और ये दोनों ही चीज़ें आप लोगों के लिए फरवरी मंथ में रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए हम स्पेसिफिकली देखें तो हो सकता है कि फरवरी स्टार्टिंग में ज़्यादा एक फ़िज़िकल कनेक्ट, ज़्यादा एक फ़िज़िकल अट्रैक्शन आप महसूस कर रहे हैं, लेकिन ग्रेजुअली एंड ऑफ फरवरी में आपको ऐसे लग सकता है कि बहुत एक स्पिरिचुअल कनेक्शन आपका और आपके पार्टनर का है। देखिए स्पिरिट मैसेज के कार्ड में लिखा हुआ है I will always love you, और देखिए यहाँ पे भी लिखा है spirit message from a loved one और closure from a past love. तो देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पास्ट का कोई लव है उसके साथ आप क्लोजर भी करना चाह रहे हैं, लेकिन ब्रॉडली स्पीकिंग देखिए स्पिरिट मैसेज का कार्ड एक स्पिरिचुअल कनेक्ट की बात करता है। और देखिए फ्री विल का कार्ड कहता है कि देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा है कि भाई डेस्टिनी आप दोनों को एक साथ लेकर आई है, और आगे किस डायरेक्शन में इस रिलेशनशिप को लेकर जाएं, ये आपकी चॉइस है, ये आपकी फ्री विल है। और शायद इसीलिए देखिए मैजिशियन का कार्ड फ्री विल के ऊपर कहता है कि आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं और इसीलिए अगर you know चीज़ों को थोड़ा सा मैनिपुलेट करना पड़े अपने एंड रिजल्ट को अचीव करने के लिए तो वो भी आप करते हुए दिख रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए देखिए यहाँ पे कार्ड्स की तरफ से गाइडेंस हो सकती है, एडवाइस हो सकती है कि जो भी आप इस रिलेशनशिप से रिलेटेड चाहते हैं, अपनी लाइफ से रिलेटेड चाहते हैं, उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लें। क्योंकि देखिए डेस्टिनी हमें एक पॉइंट तक लेकर जाती है, लेकिन उसके बाद किस डायरेक्शन में हम चीज़ों को लेकर जाएं वो हमारे पास फ्री विल है और उसको हमें यूज़ करना चाहिए। तो ये थी Pisces आप लोगों की एनर्जीज़। और नेक्स्ट रीडिंग में हम देखेंगे या फिर नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि आपके partner की क्या एनर्जीज़ रहेंगी। तो आपके partner के लिए देखिए ओरेकल से commitment, cage, love and letter के कार्ड्स हैं। राइडर वेट से temperance, reverse, five of cups and king of pentacles के कार्ड्स हैं। तो देखिए सबसे पहले कार्ड्स यहाँ पर king of pentacles and letter हैं और लेटर का कार्ड कहीं कनेक्ट बनाने की बात करता है, कहीं कम्युनिकेट करने की बात करता है, कहीं मैसेजेस की भी बात करता है। तो देखिए या तो आपके partner February स्टार्टिंग में ज़्यादा मैसेजेस के थ्रू आपसे बात कर रहे हैं या फिर पीछे किसी भी तरीके का डिस्कनेक्ट, किसी भी लेवल पे मैं कह सकती हूँ कि डिस्कनेक्ट इस रिलेशनशिप में आया तो आपके partner वापस से वो कनेक्ट बनाना चाह रहे हैं। कहीं देखिए कुछ चीज़ें या फिर you know in general ही अपनी फीलिंग्स को कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल के लिए किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि बहुत ही प्रैक्टिकल, बहुत ही रियलिस्टिक तरीके से हर चीज़ को डील करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे Pisces आपके partner कुछ कॉन्क्रीट भी इस रिलेशनशिप में चाहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि उनको ऐसे लग सकता है कि बहुत हो गया बातें करना, बहुत हो गया you know एक इमेजिनरी वर्ल्ड में रहना, अगर आप लोग पीछे थे, अब कुछ कॉन्क्रीट होना चाहिए। और देखिए यहाँ पे कमिटमेंट का कार्ड भी कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करता है। या तो वो आपसे कमिटमेंट चाह रहे हैं या फिर वो आपको कमिटमेंट दे रहे हैं। एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी इस रिलेशनशिप के लिए चाहते हुए दिख रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी कि मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों पे उनका ज़्यादा फोकस है, कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से हर चीज़ को वो ज़्यादा डील करते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए मिड ऑफ फेब्रवरी के लिए five of cups and cage love के कार्ड्स कहते हैं कि एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड उनका रह सकता है कुछ चीज़ों को लेकर या फिर इन जनरल। और देखिए जो भी चीज़ें इस रिलेशनशिप में ठीक नहीं चल रही हैं, कुछ भी इश्यूज़ हैं, वो उनके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। देखिए Pisces किसी की भी लाइफ परफेक्ट नहीं है।
और मेरा मानना है हम जिस चीज़ पे फोकस करते हैं वही हमारी लाइफ में इंक्रीज़ भी होती है। यानी कि जो चीज़ें हमारी लाइफ में ठीक नहीं चल रही होती हैं हम उन पे फोकस करते हैं, हम परेशान होते हैं, और जब हम अच्छी चीज़ों पे फोकस करते हैं तो हम खुश होते हैं। और देखिए इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो तीन कप गिरे हुए हैं, दो खड़े हुए हैं और आपके पार्टनर का फोकस गिरे हुए कप्स की तरफ है। तो फिर से मैं कहूँगी कि जो चीज़ें ठीक नहीं चल रही, मसले जो चल रहे हैं आप लोगों के बीच में, उन पे बहुत फोकस करते हुए दिख रहे हैं और कहीं एक रिग्रेट वाली भी एनर्जीज दिख रही हैं कि ये क्यों हुआ, ये मैंने क्यों कहा, ये उन्होंने क्यों कहा, ऐसा you know उन्होंने क्यों करा। तो फिर से देखिए ऐसी एनर्जीज हैं जिसकी वजह से या अदरवाइज़ भी केज लव का कार्ड कहता है कि बहुत एक बंधा हुआ, बहुत एक जकड़न वाली फीलिंग उन्हें रह सकती है। और देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है this love is an illusion, a trap, fly free, there is no love here. तो देखिए मन ही मन उनको ऐसे लग सकता है कि पता नहीं आप उनसे उतना प्यार करते हैं या नहीं करते हैं, कहीं ये फिर से मैं कहूँगी एक ख्वाब तो नहीं है, कहीं वो इमेजिनरी वर्ल्ड में तो नहीं रह रहे हैं, कहीं ये किसी तरीके का ट्रैप तो नहीं है, और कहीं अगेन मैं कहूँगी कि उनकी फ्रीडम तो नहीं रिस्ट्रिक्ट हो रही है। और डीपर लेवल पे देखिए इन्हीं सब चीज़ों को सोचते हुए कहीं वो कुछ चीज़ों को एंड करके इसमें से बाहर निकलना चाह रहे हैं और कहीं निकल नहीं पा रहे हैं। और देखिए शायद इसीलिए या अदरवाइज़ भी यहाँ पे टेम्परेंस, रिवर्स एंड कमिटमेंट के कार्ड्स कहते हैं कि वो बैलेंस नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, कहीं कोई चीज़ या तो वो ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं या फिर ज़रूरत से कम कर रहे हैं, क्योंकि टेम्परेंस के नीचे कमिटमेंट का कार्ड है। तो देखिए कमिटमेंट अगेन मैं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा चाहते हुए या देते हुए दिख रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड हो सकता है कि एक बैलेंस नहीं रख पा रहे हैं या फिर इन जनरल भी उनकी एनर्जीज़ में एक बैलेंस नहीं दिख रहा है। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सब Pisces के पार्टनर के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ Pisces के पार्टनर के लिए हो सकता है कि ओवर एक्शन इनिशिएटिव ले रहे हैं या फिर ओवर अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि बिल्कुल ही अपनी फीलिंग्स, प्यार मोहब्बत को एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, कहीं चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, कहीं एक बैक स्टेप ले रहे हैं। और देखिए कहीं ये भी हो सकता है कि वो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ट्राई कर रहे हैं एक कमिटमेंट लाने के लिए, चीज़ों को बेटर करने के लिए, एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी लाने के लिए। अगेन मैं कहूँगी कि बहुत कुछ ट्राई भी करते हुए दिख रहे हैं। तो ये था Pisces आपके पार्टनर की एनर्जीज। और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। और अब देखते हैं Pisces की फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए फरवरी मंथ के लिए आप लोगों के लिए ओरेकल से passion, synchronicity and science and first petal के कार्ड्स हैं। राइडर वेट से आप लोगों के लिए eight of pentacles, the world and four of wands के कार्ड्स हैं। तो देखिए सबसे पहले कार्ड्स यहाँ पे मुझे four of wands and first petal दिख रहे हैं। तो देखिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर फरवरी स्टार्टिंग में या फरवरी मंथ में काफ़ी आप दोनों के बीच में इंटरेक्शन हो रहा है, बातचीत हो रही है, बहुत एक कंपेनियनशिप टुगेदरनेस रहता हुआ दिख रहा है। और कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि आप अपने partner के साथ वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं, क्योंकि फोर ऑफ वॉन्ड्स के साथ में द वर्ल्ड का कार्ड है। तो कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आप आउट ऑफ कंट्री अपने partner के साथ वेकेशन पे या तो जा रहे हैं या फिर जाना चाह रहे हैं। और देखिए अदरवाइज सिंपली you know आसपास की जगह में भी आप वेकेशन पे जाना चाह सकते हैं। और देखिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं change of location, change of residence की भी बात करता है। तो कुछ लोगों के लिए शादी, कमिटमेंट या फिर you know हो सकता है कि आप अपने partner के साथ मूव इन करना चाह रहे हैं, साथ में रहना चाह रहे हैं। और देखिए जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा है, कहीं डीपर लेवल के लिए फर्स्ट पेटल का कार्ड कहता है something is beginning to fade and fall apart, a flower can not bloom again. तो देखिए इन दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें तो सरफेस लेवल पे बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज रह रही हैं, लेकिन डीपर लेवल पे कोई चीज़ किसी लेवल पे फेड होना शुरू हो रही है। और देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि कुछ मसले, कुछ इश्यूज़ आपके रिलेशनशिप में हो रहे हैं, लेकिन डेफिनेटली वैसा कनेक्ट जो पहले था या फिर वैसी अट्रैक्शन जो पहले थी वो नहीं है, या फिर यही दोनों चीज़ें या कुछ और भी किसी लेवल पे हल्का हल्का कम होना शुरू हो रहा है। और हो सकता है कि आप इस चीज़ को अभी नहीं महसूस कर पा रहे हैं Pisces. और देखिए मिड ऑफ फरवरी के लिए यहाँ पे the world and synchronicity and science के कार्ड्स कहते हैं कि कोई एंडिंग, कोई बिगिनिंग या तो हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सब Pisces के लिए डिफरेंट एंडिंग्स और डिफरेंट बिगनिंग रह सकती हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई एक फेज़ इस रिलेशनशिप में ही एंड करके आप एक नए फेज़ को शुरू करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पुरानी चीज़ों को एंड करके आप इस रिलेशनशिप में एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि किसी लेवल पे ये रिलेशनशिप ही एंड हो रहा है और आप अपने लिए Pisces एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं। और देखिए जो भी ये एंडिंग और बिगनिंग हो, कहीं डीपर लेवल पे आप बहुत श्योर नहीं हैं या बहुत कॉन्फिडेंट नहीं हो रहे हैं इस एंडिंग और इस बिगनिंग को लेकर। देखिए ये कार्ड कहता है align to your desires, notice signs and symbols for validation. तो फिर से मैं कहूँगी कि आप हो सकता है कि साइंस देख रहे हैं, सिंबल्स देख रहे हैं कि जो भी आप कर रहे हैं कि आप ठीक कर रहे हैं, कहीं you know आप गलत डिसीजन तो नहीं ले रहे हैं, गलत चॉइस तो नहीं कर रहे हैं। तो अपने आसपास के लोगों से या किसी भी इंसान से या फिर साइंस और सिंबल्स के ही थ्रू एक वैलिडेशन, एक कंफर्मेशन आप चाहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए एंड ऑफ फेब्रवरी के लिए यहाँ पे eight of pentacles and passion के कार्ड्स कहते हैं कि सरफेस लेवल पे एक प्रैक्टिकल, एक रियलिस्टिक अप्रोच आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक रख रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल पे बहुत ज़बरदस्त एक एंथुसियाज्म, एक्साइटमेंट आप दोनों ही एक दूसरे के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। कहीं एक passionate energies, love, deep connect रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप लोग अपने प्रोफेशन पे, अपने करियर पे ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं। और देखिए मिड ऑफ फेब्रवरी तक हमने देखा भी कि आप बहुत फन, मज़ा मस्ती कर रहे थे। तो होता है Pisces कि जब हम ज़्यादा इंजॉय कर लेते हैं तो हमें लगता है कि कहीं हमारा प्रोफेशनल फ्रंट तो नहीं इग्नोर हो गया और हम उस पर थोड़ा फोकस करना चाहते हैं। तो कुछ लोगों के लिए ऐसी एनर्जीज़ हो सकती हैं, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने के लिए काफ़ी एफर्ट, काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। तो देखिए जो भी हो Pisces, कहीं फरवरी मंथ की एनर्जीज़ ओवरऑल के लिए अच्छी रहती हुई दिख रही हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि जो भी आपकी एनर्जीज़ हों, जो भी आपके पार्टनर की एनर्जीज़ हों, कहीं फरवरी मंथ में एक कॉम्पोजिट एनर्जीज़ ठीक ठाक या फिर बेहतर रहती हुई दिख रही हैं। और अब देखेंगे Pisces हम कि आपके पार्टनर की सीक्रेट क्या फीलिंग्स हैं, क्या इंटेंशंस हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है अ फ्यू वीक्स, और फ्यू वीक्स को लिटरली हम देखें तो कुछ हफ्तों की बात करता है। और ये जनरल रीडिंग है तो सब Pisces का रिलेशनशिप डिफरेंट लेवल पे है, डिफरेंट सिचुएशन में है। तो देखिए यहाँ पे अ फ्यू वीक्स का मतलब सब Pisces के पार्टनर के लिए डिफर कर सकता है। इनफैक्ट देखिए Pisces ये आपका रिलेशनशिप है तो आप ही बेहतर इस चीज़ को समझ पाएंगे क्या आप दोनों के बीच में चल रहा है और किस चीज़ को लेके आपके पार्टनर फ्यू वीक्स चाह रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए अगर आप लोगों के रिलेशनशिप में अभी तक कमिटमेंट नहीं है और कहीं आपके पार्टनर की तरफ से ही कमिटमेंट नहीं रहा है तो हो सकता है कि आपके पार्टनर सोच रहे हो कि भाई कुछ हफ्तों में वो आपको कमिटमेंट देंगे। और ये मैंने आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया है, यहाँ पे सबके लिए डिफर कर सकता है। लिटरली अगर हम फिर से देखें तो अ फ्यू वीक्स का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ के बारे में वो सोच रहे हैं और उसके लिए फ्यू वीक्स का टाइम वो चाह रहे हैं। और देखिए next card feels too good to be true है।
और ये कुछ लोगों के लिए पॉजिटिव हो सकता है, कुछ के लिए नेगेटिव हो सकता है। तो देखिए, अगर ये पॉजिटिव है Pisces, तो जो भी आप कर रहे हैं, जो भी आप कह रहे हैं, आपके partner को ऐसे लग रहा है कि भाई जितना उन्होंने एक्सपेक्ट किया था, जितना उन्होंने you know अपने partner से अगेन उम्मीद करी थी, आप कहीं उससे भी बहुत ज़्यादा दे रहे हैं और उनको विश्वास ही नहीं हो रहा कि भाई वो इतने लकी हैं, उनको आपकी तरफ से इतना ज़्यादा मिल रहा है। तो देखिए, नटशेल में वो बहुत खुश हो रहे हैं क्योंकि उनकी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा इस प्यार से या फिर आपसे उनको मिल रहा है। और कुछ Pisces के लिए, या इनफैक्ट मैं कहूँगी कि जिनके लिए नेगेटिव है, उनके लिए feels too good to be true का कार्ड कहता है कि पीछे हो सकता है कि आप लोगों के बीच में कुछ मसले हुए, कुछ इश्यूज हुए, जिसकी वजह से आपके partner का फेथ या फिर ट्रस्ट आपसे थोड़ा सा हिला और अब आप जो भी कह रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, वो कहीं ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं, वो कहीं you know उसको लिटरली नहीं ले रहे हैं, या फिर मैं कह सकती हूँ कि वो किसी लेवल पे उसको डाउट कर रहे हैं। उनको लग रहा है कि भाई इतने अच्छे आप हैं नहीं जितना अच्छा आप दिखा रहे हैं। तो फिर से देखिए, जनरल रीडिंग है, सबके लिए डिफ़र कर सकता है और मैंने दोनों ही सिचुएशंस बता दी हैं। और Pisces अगेन मैं कहूँगी ये आपका रिलेशनशिप है और थोड़ा सा तो हमें आइडिया होता ही है कि हमारे partner क्या सोच सकते हैं, क्या you know वो महसूस कर रहे होंगे। यहाँ पे कार्ड्स आपको सिर्फ ब्रॉडर लेवल पे बता रहे हैं। और देखिए थर्ड कार्ड है happily ever after does happen. तो Pisces अगर आप थोड़े से भी अप्रीहेंसिव हो रहे हैं या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि पता नहीं आप लोग जब एक साथ हमेशा के लिए रहेंगे तो भी उतना खुश रह पाएंगे या नहीं रह पाएंगे, या फिर अगर आप इस चीज़ में बिलीव करते हैं कि हैप्पीली एवर आफ्टर कुछ नहीं होता है, ये थोड़ा बहुत डिस्टेंस होता है तभी सब कुछ अच्छा भी लगता है, और जब बहुत एक साथ लोग रहते हैं तो उतनी खुशी नहीं रहती है, या इस तरीके का कोई भी थॉट आपके माइंड में है, या फिर Pisces आप अपने partner की ही फीलिंग्स को डाउट कर रहे हैं कि भाई वो हमेशा के लिए आपके साथ नहीं रहना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपके partner आपको कहना चाहते हैं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, happily ever after does happen. लोग जो दो एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं, जब वो बहुत you know close होते हैं या फिर हमेशा के लिए भी साथ रहते हैं, तो भी वो हमेशा के लिए खुश रह सकते हैं। तो ये था Pisces आपके partner का सीक्रेट इंटेंशन, सीक्रेट फीलिंग्स। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।